Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम इस video में CLASS 8thPSEBAGRICULTURECHAPTER 4SOLAR ENERGY के हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। इस video में हम इस चैप्टर्स में पूछे गए आपके वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन इस video में डिस्कस करेंगे। तो आप इस video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो I request you to please subscribe my channel and for the latest update don't forget to press the bell icon. So solar energy के रिगार्डिंग हम इस चैप्टर में क्वेश्चन पूछे गए हैं। First question is what is the major benefit of solar water heater. जो सोलर वाटर हीटर है उसका मेजर बेनिफिट क्या है कि हमें वाटर हीटर मीन्स पानी को गर्म करने के लिए फॉर द टेम्परेचर, कितने टेम्परेचर तक है, less than 100 degree Celsius. Two example और ये रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी जो दोबारा हम बनाए जा सकते हैं तो उसमें सोलर एनर्जी और बायोगैस आ जाती है। Give two example of non renewable source of energy that is कोयला एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट, ये दोबारा नहीं बन सकते, अगर ये बनेंगे भी तो इन्हें बनने में अरबों सालों का टाइम लग सकता है। How many type of solar dryers are? Two types के होते हैं, एक होता है डोमेस्टिक सोलर ड्रायर, एक होता है multi product layer solar dryer. Next है question number 5, name any two vegetable which are dry in solar dryer. कोई भी दो वेजिटेबल्स के नेम बताने हैं तो इसमें स्पेनिश, फेंग्रिक एंड चिली, ये इजीली सोलर ड्रायर पे हम क्या कर सकते हैं, ड्राई कर सकते हैं। Question number 6 is what is the capacity of multi solar dryer for drying agriculture product. जो मल्टी सोलर ड्राई है वो एक टाइम पे 20 टू 30 के जी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को ड्राई कर सकता है, और जो डोमेस्टिक वाला होता है वो मोस्टली 2 टू 3 के जी या फिर 5 के जी अप टू, इससे ज़्यादा वो, अ, उसके अंदर प्रोडक्ट को ड्राई नहीं कर सकता। What is the major benefit of solar cooker, हमें पता है इससे हम खाना बनाते हैं। What percentage of conventional fuel can be saved, हम नॉन रिन्यूएबल जो सोर्स है वो कितने हम बचा सकते हैं अगर हम सोलर कुकर का हम यूज़ करेंगे तो हम 20 टू 50% हम बचा सकते हैं। How many hour solar लालटेन कैन बी, और कितने घंटे तक हम सोलर लालटेन का हम उपयोग कर सकते हैं तो 3 से 4 घंटे। Question number 10 is how many type of solar cooker are there. कितने टाइप के सोलर कुकर होते हैं तो 2 टाइप के होते हैं। यहाँ पे आंसर जो आपको गिवन है वो गलत है तो उसका आंसर मैं आपको बता रही हूँ। एक है बॉक्स टाइप सोलर कुकर होता है और second is double reflection solar cooker है। Question number 1 that is very short question answer. What are the type of energy. 2 type की एनर्जी होती है, रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल। जो रिन्यू हो जाती है जिसमें आ जाता है बायोगैस, केमिकल एनर्जी, ये प्लेंटी मात्रा में है और कम कॉस्टली होते हैं। नॉन रिन्यूएबल होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी, कोल, पेट्रोल है और ये लिमिटेड इन नेचर है और ये डे बाय डे क्या है, इनका जो, अ, अमाउंट है वो भी क्या हो रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। Question number 2, name the product which we dry with the solar dryer.
कौन से प्रोडक्ट हम सोलर ड्राई की हेल्प से हम सुखा सकते हैं? तो spinach, tomato, fenugreek, mustard leaf, potato, turmeric, chilli, plum, peach, grapes, इन सभी को हम सोलर ड्रायर में सुखा सकते हैं। What is meant by solar cooker? Solar cooker means वो डिवाइस जो जिसकी हेल्प से हम सोलर सूरज की हेल्प से हम खाना को पकाते हैं और ये हमारा twenty to fifty percent non renewable fuels को बचाता है। स्ट्रीट लाइट की बात करें तो दिस लाइट इज़ यूज, ये तब होती है जब सनसेट के बाद और कहाँ पे स्ट्रीट और रोड में यूज़ करते हैं। इसकी बैटरी किससे चार्ज होती है? सो, SOLAR ENERGY से स्टार्ट होती है। ये अपने आप ही जब लाइट चल, जब हमारे यहाँ पे अंधेरा हो जाता है, सनसेट हो जाता है, तो अपने आप जल जाती है, इसे जलाने की लोड़ नहीं पड़ती। What are the points keep in mind while cooking in a solar cooker? कौन से पॉइंट हमें सोलर कुकर में कुक करते टाइम हमें ध्यान रखने चाहिए? First of all pre heat करना चाहिए सोलर कुकर। कैसे प्री हीट करेंगे? खाना बनाने से पहले हमें कुछ देर हम सूरज की रोशनी में उसे रख देंगे। सेकेंड इज़ उतना ही पानी डालना है जितना उसमें फूड आ सके। थर्ड इज़ वेजिटेबल और एग्स को हमें काटने की लोड़ नहीं है, सॉरी वेजिटेबल और एग्स को हमें पानी डालने की कोई लोड़ नहीं है। पोटैटो और वेजिटेबल को बल्कि छोटे-छोटे पीसेस में काट कर हमें सोलर कुकर में डालना चाहिए। Fourth point is container containing ingredient and water है, हाफ लेवल से ज़्यादा फिल नहीं होने चाहिए। Question number six is describe briefly the solar home lighting system है। इन दिस सिस्टम है हम इन्वर्टर बैटरी को हम चार्ज करते हैं, ठीक है। इसकी हेल्प से two bulb and two fan पाँच से छः घंटे तक चल सकते हैं जब पावर कट हो जाए। What is solar water pump? तो सोलर वाटर पंप है, जैसे हमारे यहाँ वाटर पंप होता है तो उसमें भी सोलर वाटर पंप होता है। इसके ऊपर पैनल लगे होते हैं, वो पैनल की हेल्प से वो वाटर पंप को चार्ज करता है और ये कितने लेवल तक का, thirty five to forty feet level तक का पानी ये निकाल सकता है, ठीक है। अब सोलर लैंटर्न की बात करें, ये इमरजेंसी लाइट होती है जो कि सन की एनर्जी में चार्ज होती है और इसे हम तीन चार घंटे हम यूज़ कर सकते हैं। डोमेस्टिक सोलर ड्राई की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये स्मॉल साइज़ होता है, इसमें टू टू थ्री के जी हम फ्रेश प्रोडक्ट हम ड्राई कर सकते हैं और इन्हें सॉरी इन्हें दो से तीन डेज़ का टाइम लगता है ड्राई करने में। और जो प्रोडक्ट इसमें ड्राई होते हैं हम उसे पाउडर फॉर्म में अपने किचन में यूज़ कर सकते हैं। For example red chilli, onion, garlic, mango powder, ठीक है, जिंजर, स्पेनिश लीफ, ये सारे हम सोलर ड्राई डोमेस्टिक ड्रायर में हम सोलर ड्राई में हम सुखा सकते हैं। मल्टीपल प्रोडक्ट सोलर ड्राई क्या होता है, जिसमें एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हम लो टेम्परेचर में at a low air temperature than the maximum allowed temperature में हम ड्राई करते हैं, क्योंकि हाई टेम्परेचर भी हमारे जो प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी को ख़राब कर सकता है। इसीलिए सोलर ड्राई में जो जिसमें हम बीस से तीस के जी हम प्रोडक्ट को पर डे हम ड्राई कर सकते हैं। हमारे शॉर्ट और वेरी शॉर्ट कंप्लीट हो जाते हैं। अब इस चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ेंगे फाइव टू सिक्स सेंटेंस में। एक्सप्लेन मेथड ऑफ सोलर, अभी हम पढ़ के आ चुके हैं, फोर मेथड हमने पढ़ लिया है। इसमें फिफ्थ है keep the top of the solar cooker toward the sun. जो भी उसका मुंह है हमें वो कहाँ रखना चाहिए, सूरज की तरफ रखना चाहिए। अगर पीछे हमने छां की तरफ हमने उसका मुंह रख दिया तो इट मीन्स हम खाना नहीं बना सकते। डू नॉट ओपन, हमें सोलर कुकर को बारी बार ओपन नहीं करना चाहिए, ठीक है। और उसकी लिड को प्रॉपरली केयरफुली हमें क्या करना चाहिए, ओपन करना चाहिए, ताकि जो स्टीम है हमारी बॉडी को हर्ट ना कर सके, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर टू है explain the solar water heater in detail. Solar water heater है, हीटर डिवाइस है जो कि हम सर्दियों में यूज़ करते हैं वाटर को गर्म करने के लिए। इसमें tube, storage tank, tube and fix assembly, glass sheet होती है। जो कलेक्टर ट्यूब होती है उसको हम क्या करते हैं, ज्वाइन करते हैं हेड बॉटम से लेके टॉप स्टोरेज तक, बॉटम से स्टार्ट करते हैं। इसके टॉप स्टोरेज में एक टैंक होता है जो कि, जिसमें कि हम, क्या कहते हैं, पानी वगैरह रखते हैं, ठीक है। Front of the tube and fin जो कि असेंबली होता है वो कवर्ड किससे होता है, ग्लास शीट से होता है, आगे और पीछे से प्रॉपरली इंसुलेटेड होता है। उसकी पे सन रे जब क्या कहते हैं ट्यूब्स पे डायरेक्टली फैल होती है तो उस डायरेक्टली सन रेज की किरणें उस ट्यूब में पैदा हो पड़ने के कारण जो पानी है गर्म हो जाता है, ठीक है। हॉट वाटर की बात करें वो कोल्ड वाटर के कंपैरिजन लाइटर होता है और हॉट वाटर को मूव करने के लिए move to the hot water move to the upper part of the storage tank. Question number third, और जो जो भी हॉट पानी हुआ है वो जो ऊपर ये जो ट्रंक बना हुआ है, ठीक है, इस ट्रंक में जाके क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है, ठीक है। Now question number third is sol to solar dry है। हम सोलर ड्राई का हम इस्तेमाल क्यों कर सकते हैं, फ्रूट एंड वेजिटेबल्स को ड्राई करने के लिए टू टाइप का होता है। पहला है कैबिनेट ड्राई, कैबिनेट ड्राई है वुडन बॉक्स होता है, ठीक है, इस और ब्लैक फ्रॉम इनसाइड, अंदर से पूरा काला होता है, ठीक है। इसके ऊपर एक हम ग्लास शीट डाल, डाल लगा देते हैं इनसाइड द बॉक्स। इसमें हम प्रोफेटेड ट्रे अरेंज करते हैं डिफरेंट लेवल में। On the another hand product to be dry is placed in this tray. जो भी हमने प्रोडक्ट ड्राई कर दिया बाद में हम उस पर प्रोडक्ट्स को अगेन उसी प्लेट में रख देते हैं, ठीक है। और the two holes in this dry allow to जितने भी इसमें दो छेद होते हैं ड्राई पे वो उसे हेल्प करते हैं कि उसमें से जो हवा निकलती रह सके।
ठीक है, मल्टी प्रोडक्ट सोलर सिस्टम है, ये डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए नहीं होता, हमारे एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, इसमें sheet of wood and iron of glass fibre के हेल्प से बनी हुई है। There are many hole in the lower part and upper part of circulation of it. एक अरेंजमेंट करनी चाहिए जिसमें हमें placing and removing of product को मेंशन करना चाहिए। ठीक है, देयर आर ट्रे है, उसकी हाइट थ्री टू फोर सेंटीमीटर होती हैं। हम जो भी पीसेस डालते हैं इसमें और फ्रूट्स वगैरह जो हम ड्राई करने के लिए जाते हैं उसे हम कट करके ही डालते हैं। ठीक है, तो इसे हम प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट करने हम क्या करते हैं, to protect the product from getting the direct sunlight, उसके ऊपर एक शाइनिंग ब्लैक प्लेट फिक्स होती है। सिंस ये सोलर डिवाइस है और SOLAR ENERGY से यूज़ होता है तो इसे हम सनलाइट पे रखना पड़ता है। इट ग्लास टॉप है, उसकी डायरेक्शन कहाँ होनी चाहिए, साउथ की तरफ होनी चाहिए। अब सोलर गैजेट है, इसमें आप कौन कौन से लिखोगे, सोलर लालटेन यूज़ लिख सकते हो, सोलर ड्रायर कर सकते हो, solar water cooker, solar cooker लिख सकते हो। How do solar energy can be use in different way. Solar sun क्या है, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है। प्लांट अपना जो भी भोजन है सूरज की किरणों में रह के अपना खाना बनाते हैं और लिविंग बींग्स अपना फूड खा, खाना किससे लेता है, प्लांट से लेता है। सन रिस्पॉन्सिबल है air water cycle, but all this things are जो भी कैसे होने चाहिए, ऑटोमेटिकली हैपन होने चाहिए। When we use solar energy in different way, हमें डिफरेंट टेक्निक का यूज़ करना चाहिए। For example, when we heat water using solar energy, cook food and produce electricity, we can dry fruits and vegetable. हम क्या कर सकते हैं, सोलर कुकर की हेल्प से, एनर्जी से हेल्प से हम ड्राई कर सकते हैं। ड्रायर है, ड्राई, सोलर ड्राई की हेल्प से हम इसे ड्राई कर सकते हैं। Electricity can be produced using solar cell, जो भी सेल है उसकी हेल्प से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। और इसके अलावा we can say non renewable source of energy by using solar system. ठीक है, विद दिस आपके चैप्टर के क्वेश्चन आंसर यहीं पे फिनिश हो जाते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद लगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you once again for watching this video.